नमस्ते दस्तों मेरा नाम मनमत बिरादार मेरे इस यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है और आज एक महतुपूर्ण सब्जेक्ट जो मिलेट्स मिलेट्स माने जुआर बाजरा या फिर हम बहुत सारी जो नैचरल हमारे मिलेट्स है उसको कहते हैं तो उसके बारे में आज चर्चा करेंगे ये जुआर बाजरा जो है वो मिलियनर क्रॉप मिलेट्स में बहुत सारे क्या टाइप्स होते हैं क्या उसके बेनेफिट्स होते है health benefits क्या है उस सभी के बारे में चर्चा करेंगे ये बहुत महतुपुर्ण वीडियो है दोस्तों और आप आखिर तक इसको जरू देखिए क्योंकि इसमें बहुत सारी information मैंने research की है और मैंने दी है यहाँ तो चलो हम शुरू करते हैं तो दोस्तों हम पहले देखते हैं कि टाइपस आफ मिलेट्स मिलेट्स जो है जो जवार बाजरा इस टाइप का जो क्रॉप होता है जो बेसिकली अगर हमने research किया तो it is a weed crop हम इसको बोलते हैं लेकिन फिर भी इसका जो food महत्व है जो खाने का महत्व है जो semi-arid area है जहाँ पानी कम है ऐसे area में आता है इसको ज़्यादा बहुत कर्ष्ट करने की जरूत नहीं है naturally बहुत आ जाता है तो इसलिए बहुत important है क्योंकि आजकल medicinal level पे उसकी क्या उपयोग है कैसे है यह हम देखेंगे इतने प्रकार के यह यह एप्रवजिमेट मिलेट साथ प्रकार के आठ प्रकार के हैं हमारे भारत में जो दिखाई देते हैं वो आठ प्रकार के हैं तो अभी फॉर्स्ट कौन सा है पहला तो सौर्गम जवारी जवार if you remember many grand mugs prefer जवार रोटी over regular wheat रोटी सब्रुटेन फ्री अभी देखिये हमारे पुरानी जमाने में हमारी नानी वगरा जो थी हमारे पुराने लोग वो प्रिफर करते थी कि जवार की जो रोटी थी बहुत प्रिफर करते थी more than this wheat रोटी तो वो क्यों करते थे तो वो gluten-free थे इसलिए तो ये जवार का महत्वए ये पहला type है मिलेट्स का उसके आगे हम देखेंगे types के बाद की बहुत सारे कौन से कौन से उप्योग है उसके वसे कोन से खाना बनता है मिलेट से, ये भी हम सारे आगे वीडियो में दीजिए दोस्तों ikel 2nd Foxtail millet यह 표il मिलेट का क्या महत्व है Foxtail millet is available in the form of rice जिसे हमारे यह rice बनता है तो उसी का मतलब ये होता है जो अपना रवा की टाइप में होता है fine textured floor it is rich in dietary fiber dietary fiber में यह मतलब फूल होता है minerals like iron and copper इसमें ज्यादा होते है iron and copper तो यह foxtail millet बहुत important है दोस्तो इसके बाद third है finger millet finger millet यह नहीं रागी मतलब बहुत से लोगों को पता होगा यह रागी जो है a good replacement for rice rice के बजाए राइस के बदले यह आप यूज कर सकते हैं इसे even wheat के बजाए भी यूज कर सकते हैं इसे रागी is a storehouse of protein and amino acid देखें रागी इतनी important है हमारी health के लिए तो यह जो है ना it is full of protein and amino acids तो it is very important fourth है pearl millet बाजरा बाजरा जो अभी millet है यह type है उसका a study has been revealed that pearl millet और बाजरा has been iron content in eight times higher than rice मतलब आठ गुना यह ज़्यादा है rice से बदले iron rich में तो बाजरा खाना बहुत important है उसका कितनी देखिए मैं यहाँ आपको उसका additional जो values है उसकी जो हमारे मतलब हमारे लोगों को पता नहीं है बहुत सारे लोगों को यह पता नहीं है कि यह जो साधे crop है इसमें ज्यादा मतलब हम fruits काते है vegetables काते है वो तो ठीक है लेकिन इसके उदर हमारा ध्यान नहीं गया है जो अभी जी ट्रादिशनल है जो हमारे पारंपरिक तरह से चलते आ रहा है बहुत ही उसमें वैल्यूस है नूट्रिशन से नूट्रिशनल वैल्यू है यह सारे crop को समझना पहुत है उपूर्टिट है दोस्तों तो फिफ्त है बार्नयाड मिलेट बार्नयाड मिलेट is one of the best milleets to include our everyday diet it has a considerable amount of fiber that helps maintain satiety तो देखिये बार्नयाड जो मिलेट है यह भी बहुत ही मतलब उसका महतो है अपने खाने में तो हम उसको रेगुलर्ली भी हमको इसको खा सकते है इसके बाद में कोडो मिलेट if you are looking for a millet that closely resembles rice then that is कोडो मिलेट अगर rice के रेगुलरी जैसे मतलब मिलता जुलता अगर कुछ चाहिए तो यह कोडो मिलेट है उसके बाद है लिटल मिलेट अभी यह लिटल मिलेट जो है तो the millet may be called little but no means its nutritional content is little मतलब इसका जो nutritional value है बहुत बढ़ा है उसको little नहीं बोल सकते है इसका नाम भी बढ़ा little हो लेकिन यह little नहीं है nutrition में इसके इसमें बहुत बढ़ा potential है इसमें देखिए बी विटैमिन बहुत है minerals जे से calcium है, iron है, zinc है, potassium है इतने सारे से वो rich है that is little millet आठ बहा है पॉरसो मिलेट देखिए यह पॉरसो मिलेट is a rich protein protein में रिच है and has complex carbohydrates carbohydrates में बहुत रिच है यह भी इसलिए यह जो अभी आठ टाइप्स हमने देखिए these are the types of millets देखिए यह millets as a millionaire crop यह हम जो heading दिया है, वो किस लिए दिया है क्योंकि millets को जो अभी value आ रही है इसका business कैसे हो सकता है इसका last में हम चर्चा करेंगे ज़रूर इसमें last जो मेरा point है उसमें वो है business का तो millets for business इसके बारे में हम चर्चा करेंगे तो अभी जो second मेरा discuss करने का जो point है that is 5 Indian dishes which can infuse millets अभी 5 Indian dishes है जो मतलब हमारे यहां regular खाने में बनता है, जो Indian dishes वो कौनसी है जिससे हम यह food खा सकते हैं कौनसी food बना के यह खा सकते हैं देखिए यहां बहुत सारे हमने 5 बेसिकली चर्चा की है millet instead of rice rice के बज़ाए आप अगर millets यूज करेंगे तो उसमें बहुत ही nutritional value है आपका fat भी नहीं बड़ेगा और उसमें बहुत nutritional content भी आपके बोड़ी में जाएंगे तो बहुत ही important यह first है millet instead of rice you can now eat this cooked millet with sambar अगर अब साथ इंडिया में है या फिर कहां भी है तो उसको अगर रस्सम या फिर उसमें दाल के साथ अगर आपको खाना है तो आप खा सकते हैं उसमें तो यह कितना मतलब जैसे rice हम काते हैं उसी तरह से तीसरा उसमें जो इंडियन डिशेस में हैं millets in khichdi और pungal जैसे खिचडी में आप millets मतलब दाल सकते हैं या millets की भी खिचडी आप बना सकते हैं तो यह तीसरा है बहुत important क्यूंकि अभी तो खिचडी as such international यह पकवान हो गया है इसे internationally भी इसे पहचाने लगे हैं लोग क्योंकि यह अभी इंडिया के बाहर भी गया है तो उसके बाद millet for upma upma में आप उसमें कर सकते हैं upma में डाल के आपको उसको यूज करके आप उसमें खा सकते हैं then salads with millet तो यह salad के साथ भी आप मिलेट जरूर खा सकते हैं इसमें मिलेट्स इंकारोपरेटेड इन दे wheat floor अभी जो हमारा regular हमारा जो मतलब यह होता है तो उसके साथ जो floor होता है उसके साथ आप उसको mix करके आप घहूं का जो आटा होता है उसमें आप mix करो और आप खालो उसमें भी अच्छा उसमें आपको nutritional value दे देगा तो यह मेरा second point है यह 5 dishes यहां ऐसे बनती है इसके बाद हम देखेंगी कि millets for business अभी यह जो हम यहां discuss कर रहे हैं उसका क्या मतलब हम क्यों discuss कर रहे हैं क्योंकि अभी जो millets का benefit health benefit वो बहुत सारे benefits है तो हम यहां देखेंगी कि millets as a millionaire crop का मतलब है millets में आप खाके तो आप millionaire बन सकते हैं लेकिन आप उसको business करके millionaire चाता बन सकते हैं यह बहुत important है क्योंकि लोगों को अभी पता चला है कि millets जो crop है nutrition रीच है बहुत अच्छा है काने में उसमें आप हमको खाना चाहिए day-to-day basis पर regular basis पर of course इसका investment कम है बहुत फिर भी investment कम है मतलब इसको उगाने में या फिर बाकी की चीज़ों में जादा इसको पैसा नहीं लगता तो कम input में आने बाला crop है लेकिन high nutrition रीच है इसलिए उसको जादा भी कीमत आ रही है example के तोर पर मैं आपको दिखाता हूँ इसका एक website कोल के अभी देखिए यहाँ यह Google में मैंने अगर search किया यह आशिरवाद नाम का जो अपना ITC company का जो आशिरवाद आटा आता है उसी का company का यह flip card पर मतलब बेचा जाता है multi millet mix देखिए यह 67 rupees per kg का आता है आशिरवाद नेचर superfoods multi millet mix अभी यह आदा केजी का आता है आदा केजी में यह आपको multi millet मिलेगा इसमें बहुत सारे उसमें 4-5 आपको mix करके यह आपको मिल जाएंगे इसे online इतने flip card पर भी बेचने लगे है तो बहुत सारी company इसको बेचने लगी है इसे मैं आपको second अभी दिखा रहा हूँ यह vintage farmers नावरू की मतलब website है इसके आप बात देखो यह Amazon पर देखिए इसे Amazon पर इतनी अच्छी तरह से यह मतलब उसका sale हो रहा है देखिए kodo millet, fox tail यह नीचे आप अगर देखते हैं तो यह सारी उसकी मतलब देखिए उसके pictures है इतिनिक millets में kodo millet, fox tail है इसमें फिर little millet इतनी सारी range हम अभी discuss कर रहे थे types of millets में तो इतनी सारी उसकी range है अलग-अलग तो यह ऐसे सारे इसमें types में आता है देखिए इसमें nutrition facts दिया है जैसे iron कितना है, fiber कितना है protein कितना है, calcium कितना है यह सभी में यहां दे दिया है तो कहने कातात पर यह है कि अभी बहुत सारे हमारे stores, online stores पर यह यह बेचा जा रहा है इसका अभी बहुत से लोगों को पता चला है इसका nutritional value क्या होता है जैसे देखिए यहां बहुत सारी website है यहां उला मार्ट अलग-अलग vintage farmers तो अलग-अलग website पे अलग-अलग millet अभी बेचने लगे है अभी यह देखिए यह कोई से website दर इंटरेस्टिंग दिख रहा है यह हम देखिए pure and sure organic on leaf ओके तो यह यह भी website देखिए इतना सारा अच्छा इन्होंने यहां pure and sure organic पॉर्सो मिलेट मतलब कहने का ताथ पर यह है कि अलग-अलग लोग अभी यहां अलग-अलग तरीके का packing करके यह सब चीजे बेच रहे हैं इसका महत्वा आ गया है तो आप अगर कोई मतलब business करना चाहते हैं तो जरूर आप इसमें चाहिए बहुत ही मतलब profitable वाला business है उसमें कम investment लगेगी लेकि उसमें profit अच्छा रहेगा इसको अच्छी branding करिए और आप online भी इसको बेज सकते हैं देखे जो millets for business में हम अभी चर्चा करेंगी जो points है पना मैंने आपको example बताया लेकिन इसमें exactly जाएंगे point to point इसमे forgotten foods organic foxtail millet अभी forgotten foods मतलब अभी हम इसको भूल चुके थे लेकिन यह traditionally अगर सोचे तो बहुत ही मतलब उसका nutritional value जादा होने के कारण अभी उसमें महत्व आगे है उसमें तो अभी इसको forgotten foods में आप लेकर के भी बेज सकते हैं या फिर देखे आइमाज़न इस सेलिंग का 165 रुपीज का पर केजी भी करा है नैचुरल ग्रेंस कॉम्बो पैक फोर तो इसमें कॉम्बो पैक भी आता है और कॉम्बो पैक जिसमें फॉक्स टेल है कोडो है लिटल मिलेट है बान्याट ऐसा जैसे हमने अभी देखा कॉम्बो पाके उसी तरह से आता है जैसे मल्टी मिलेट आता इसमें भी है मतलब इसमें मिक्स करके आते में मिक्स करके भी उसमें आप दे सकते हैं जैसे नाचुरल फ्लॉवर में न्यूट्रेंट पावर होस इसको बोलते हैं न्यूट्रेन पावरोज इसको बहुत ज़्याद है इसलिए हम न्यूट्रेन पावरोज इसको बोलते हैं मैं नेन यूट्रेन मैं हैं सबस्क्राइब कर सकते हैं तो वोस्त करके ऑन इसको कम कर सकते हैं बिमारी को, useful for weight loss, अभी देखो weight gain एक बहुत बड़ा problem है, weight loss के लिए ये बहुत सारी use के, जैसे मैं बोल रहा थे कि rice skip करने के लिए doctors बोलते हैं, उसकी वजाए आप ये millets उसको ले सकते हैं और आप उसको खा सकते हैं, बतलब इससे आपका weight कम हो जाएगा, millets are nutritious as fruits and vegetables, fruits and vegetables के जैसे ही ये भी उसमें additional कुछ benefits है, nutrition है, तो millets fight heart diseases, heart diseases का आपको कुछ problem है तो उसमें आप कहा कि ये उसमें fight कर सकते हैं, millets help to prevent gallstones, gallstones जो रहता है जिन लोगों को stones होते हैं, तो वो भी उसमें recover हो सकता है, या आपको होई नहीं सकता है, आप अगर regular basis ले ये millets खाएंगे तो, millets role in childhood asthma gluten free, gluten free होने के कारण ये अस्थमा के लिए children's में, चोटे बच्चों में मतलब use किया जाता है, तो ये सारे उसके अलग-अलग benefits हैं, तो आप इसका एक अच्छा business model बना के, millets for business ऐसा करके उसमें आप अच्छा business इसमें कर सकते हैं, millets a millionaire crop मतलब आप अगर अच्छा इसमें packing करके, आपका नाम branding करके, अगर आपने online या फिर physical stores में भी आपने अच्छा बेचा, तो इसमें बहुत profit हैं दोस्तों, तो ये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, अगर आपको चैनल अच्छा लगा तो आप ज़रूर से subscribe करिए, क्योंकि मैं अच्छे अच्छे वीडियो इस चैनल पर मैं regularly उसको अपडेट करते रहता हूं, नए नए वीडियो में अनग बनाते रहता हूं, तो थैंक यू फर वाचिंग इस वीडियो फ्रेंड्स,